पीयू एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन 2010 में, 2016 में, 2019 में मिनिमम तीन बार आ चुके हैं और ऐसा क्वेश्चन आने की उम्मीद रहती है हर एग्ज़ाम में, जहाँ पे आपको एक ट्रांसफॉर्मेशन दी होती है और ट्रांसफॉर्मेशन का आपको रेंज स्पेस और नल स्पेस का डायमेंशन और बेसिस निकालना होता है। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम है जैसे हम निकालते हैं Rank और नलिटी। तो शुरू करते हैं। मैं पूरे क्वेश्चन को स्टेप्स में ब्रेक करूंगा। सबसे पहले आपको एज it is T लिखनी है और स्टेप नंबर वन में आपके पास क्या होगा, स्टेप नंबर वन में आपको लिखना है कि जो स्टैंडर्ड बेसिस है आर क्यूब का, स्टैंडर्ड बेसिस आर क्यूब का क्या होगा। Standard basis of R cube is one zero zero and zero one zero and zero zero one, ये आपके पास स्टैंडर्ड बेसिस होगा। अब सबसे पहले काफ़ी बार इन तीनों को हम E one, E two, E three की फॉर्म में भी लिखते हैं, ठीक है। मर्जी आपकी, इस फॉर्म में लिखना है तो लिखो, नहीं तो T of one zero zero put करो डायरेक्ट। जब आपने वन जीरो जीरो इसमें पुट किया तो इसकी वैल्यूज़ आ जाएगी और ये काम इतना ईजी है कि कोई एट्थ क्लास का बच्चा भी इसमें कर सकता है वन जीरो जीरो वैल्यूज़ रखना। और सिमिलरली फिर आप टी को जीरो वन जीरो रखोगे, जीरो जीरो वन रखोगे। सो सेकंड आपके पास है जीरो वन जीरो और थर्ड आपके पास होगी जीरो जीरो वन। वीडियो को पॉज कीजिए एक बार और चेक कीजिए कि जो मैं यहाँ पे वैल्यू रखूँगा कि वो आपकी वैल्यू से मैच करेगा या नहीं करेगा। तो ये वैल्यू आएगी फाइनली वन जीरो वन और ये वैल्यू आएगी आपके पास टू वन वन और ये आएगा जीरो माइनस वन और टू, ठीक है। तो अब हमें चेक करना है कि ये जो रेंज, रेंज में ये तीन वेक्टर्स आ रहे हैं, क्या ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है और रेंज को स्पैन करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि एक मैट्रिक्स ए बनाएंगे, ठीक है। एक मैट्रिक्स ए बनाएंगे, वन जीरो वन लिखा हमने, फिर टू वन जीरो लिखा, ये टू वन जीरो होगा और ये जीरो वन माइनस टू होगा, जीरो माइनस वन और टू होगा, ठीक है। अब इस पे ऑपरेशंस लगाने शुरू किए। ऑपरेशंस आर टू में से हमने two times R one minus कर दिया, R two minus two times R one, तो आपके पास क्या बनेगा वन जीरो वन, फिर R zero one minus two, zero minus one और टू। अब आपने आर थ्री पे ऑपरेशन लगाया, आर थ्री पे क्या ऑपरेशन होगा कि R three plus R two, R three plus R two, तो ये बनेगा वन जीरो वन, ये बनेगा zero one minus two, zero zero zero. ध्यान देने वाली बात ये थी कि हमारे पास तीन वेक्टर्स आए थे, पर ये तीन वेक्टर्स तीन वेक्टर्स नहीं थे, ये दो वेक्टर्स ही बन गए आपके पास, क्योंकि इसका Rank टू आ गया, एक वेक्टर रिडंडेंट था, फालतू वेक्टर था वो, ठीक है। तो बेसिकली जो रेंज स्पेस है, तो आप एक लाइन लिखोगे बस, मैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिख रहा हूँ ताकि आपके नंबर भी नहीं कटेंगे और आपको बहुत ईजी लगेगा। Range space is generated by, range space किससे जनरेट होती है, जनरेटेड बाय वन जीरो वन और जीरो वन माइनस टू।
तो Rank किसके इक्वल आ गया? Rank की वैल्यू आ गई आपके पास टू के इक्वल। बेसिकली ये बेसिस बन गया। किसका बेसिस बन गया? रेंज स्पेस का बेसिस बन गया और इसका डायमेंशन कितना आ गया? टू आ गया। ठीक है, बस वो सेम चीज़ है जैसे आप Rank और नलिटी निकालते हो। तो स्टेप नंबर वन में आपके पास सिर्फ ये कॉन्सेप्ट है। अब आपको नल स्पेस निकालना है। नल स्पेस के लिए हम क्या करते हैं, डेफिनेशन कर्नल की याद करो। जितनी बार कॉपी में आप लिख के देखोगे, प्रैक्टिस करोगे, उतनी बार आपको इजी लगेगा। अदरवाइज जितनी बार भी मैं कर्नल की डेफिनेशन या कोई भी टीचर आपसे कर्नल की डेफिनेशन पूछेगा तो आप ब्लैंक हो जाओगे। सो कर्नल का मतलब क्या होता है कि अगर T of V equal to zero हो, वो सारे वी इस वेक्टर स्पेस के जो जीरो पे मैप हो रहे हो, ठीक है। तो सेकंड स्टेप आपका यहाँ से शुरू हो जाएगा। ये आपको ऐसा लिखने नहीं है, ये सिर्फ मैं बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे कर्नल क्या हो जाएगा, मान लेते हैं कि जो आपके पास एक वेक्टर है एक्स वाई जेड, ये बिलोंग करता है कर्नल ऑफ टी से। तो मतलब कि T of X Y Z किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो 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 के इक्वल। तो यहाँ से क्या लिखोगे, X plus two Y, Y minus Z और एक्स प्लस टू जेड, ये बनेगा equal to zero zero zero. अब इसे सॉल्व करना शुरू करो। सॉल्व करना शुरू करोगे तो आपके पास क्या बनेगा, बेसिकली मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लो चाहे आप, one two zero zero one minus one और वन जीरो टू और then X Y Z, X Y Z equal to zero zero zero. ये जो इक्वेशंस थी ये तीन इक्वेशंस हैं, ठीक है, ये तीन इक्वेशंस है, तीन वेरिएबल्स में है, उसे हमने system of homogeneous system of linear equations में लिख लिया। मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ होमोजीनियस सिस्टम, क्योंकि राइट हैंड साइड जीरो होती है तो होमोजीनियस सिस्टम होते हैं। इसकी दो ही पॉसिबिलिटीज होती है, या तो यूनिक सोल्यूशन या फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। तो यूनिक सोल्यूशन तब होगा अगर determinant of A non zero होगा, या फिर Rank ऑफ ए आपके पास तीन के इक्वल आ जाए। अब हम आ, सबसे पहले इसमें ऑपरेशंस लगाना शुरू करते हैं। इस पे ऑपरेशन लगाया तो ये जीरो बनेगा, तो आर थ्री पे ऑपरेशन लगाया R three minus R one, तो ये बनेगा आपके पास one zero zero, then two one zero minus two, then zero minus one two as it is. फिर आपने एक्स वाई जेड लिखा, फिर आपने लिखा जीरो जीरो जीरो। अब आपको क्लियरली दिख रहा है कि अगर आप इस रो पे ऑपरेशन लगाओगे, ऑपरेशन क्या लगेगा, R three plus two times R two, तो ये बनेगा आपके पास one zero zero two one zero zero minus one zero, और ये बनेगा आपके पास एक्स वाई जेड, और ये बनेगा जीरो जीरो जीरो। तो फाइनली क्या बनेगा, X plus two Y equal to zero और Y minus Z equal to zero.
देखो जो नल स्पेस होगा उसमें नंबर ऑफ वेक्टर्स कैसे निकालने हैं, ध्यान से देखना, number of vectors in null space, null space में नंबर ऑफ वेक्टर्स कैसे निकालोगे, ये निकालोगे number of columns, number of columns minus rank. तो नंबर ऑफ कॉलम्स आपके पास इसमें कितने हैं, एक दो तीन, और Rank कितना है इसका, एक दो, number of non zero row, मतलब कि नॉन जीरो रो कितनी है, दो रो है, तो नंबर ऑफ कॉलम तीन माइनस दो, तो इसकी जो नलिटी निकल गई वो आपके पास एक निकल गई, इसकी नलिटी कितनी निकल गई, एक निकल गई, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब हमें वो वेक्टर निकालने हैं, क्या निकालना है, वेक्टर। तो हमें पता है कि y इक्वल टू जेड लिख सकते हैं हम, और यहाँ पे लिख सकते हैं x को क्या लिखेंगे, x equal to minus two y, that is x equal to minus two z, ठीक है। तो आपके पास क्या आया, x की वैल्यू तो आ गई माइनस टू जेड के इक्वल, y की वैल्यू आ गई z के इक्वल। हमने एक्स वाई जेड कंसिडर किया था, एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, जेड एज इट इज़ आ गया, वाई को जेड लिख दिया, माइनस टू जेड लिख दिया, तो माइनस टू वन वन और जेड। तो ये नल स्पेस में आपके पास क्या आ जाएगा, null space equal to minus two one one such that into Z. Z कोई भी रियल नंबर हो सकता है, जेड क्या हो सकता है, कोई भी रियल नंबर। तो इसके नल स्पेस में आपको एक एलिमेंट देखने को मिलेगा। तीन नंबर का ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहला स्टेप है कि आपको रेंज निकाल लीजिए। अगर रेंज की वैल्यू टू आ गई, मतलब Rank की वैल्यू टू आ गई, तो हमें पता है कि Rank प्लस नलिटी तीन के बराबर होना चाहिए। जब हमें पता चल गया कि Rank की वैल्यू दो आई, जब हमें पता चल गया कि Rank की वैल्यू दो आई है, तो नलिटी की वैल्यू डेफिनेटली वन आएगी। तो हमें एक वेक्टर निकालना होता है और इस चीज़ को हम रीअरेंज करके फाइनली एक्स वाई जेड की वैल्यूज़ निकालेंगे। ये कॉन्सेप्ट आपको आइगन वेक्टर्स निकालते हुए भी काफ़ी काम आने वाला है। जब आप आइगन वेक्टर्स निकालोगे तब भी इस चीज़ को यूज़ करना होता है, तब भी हम वहाँ पे आपके पास बेसिकली ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस होगा, इसे सॉल्व करके हमें कुछ ऐसा वेक्टर फॉर्म करना होता है। अगर आपको कोई डाउट हुआ है इस वीडियो में, इस कॉन्सेप्ट में, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझे इस नंबर पे seven double zero double nine three seven one eight zero पर। मैं आपको लाइव क्लास लेके या ऑफलाइन क्लास लेके आपको ये कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा, पर ये कॉन्सेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट और है भी बहुत ईजी, ठीक है। सिर्फ एक बार आपको क्लिक करने की देर है, अदरवाइज इसमें आपके तीन नंबर पक्के हैं। सो मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही कुछ अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए।